आज हम बनाएंगे सभी का फेवरेट मतलब बच्चों से लेगर बड़ों तक सभी का फेवरेट रसगुला जिसे चेना रसगुला भी कहते हैं क्योंकि ये रसगुले खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं इसलिए सभी के बहुत ज़्यादा फेवरेट होते हैं तो फ्रेंट्स आप इसे कभी भी बना सकते हैं किसी भी फेस्टिवल पर या किसी भी ओकेजन पर आप इसे बना सकते हैं तो फ्रेंट्स आज की वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की देरा आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आए जल्दी से मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबा दीजिए और साती में इस वीडियो को शेर करना ब 일कुल न भूले और जिन्नों नहीं भी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और पास मेंदिए हुए बेल आइकन पर प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें कर दोद्ट तो यहां हमने एक लिटर फुल क्रीम दूद लिया है तो इसको बलने देते हैं तो फेंट्स द्यान रखें इसके लिए हमें फुल क्रीम दूद ही चाहिए तो फेंट्स आप देख सकते हैं दूद में उबाल आ चुका है और जैसे ही दूद में उबाल आएगा हम गैस को बंद कर देंगे क्योंकि हमें गरम दूद को नहीं फाड़ना है क्योंकि अगरम गरम दूद को फाड़ना है तो जो हमारे र और आब इस कोटन के सब्शान लेंगे और अब इसके ऊपड़ा है लेंगे जिस्से बीस वाश पानुपां तो साथ लुक्त है, पाणजी नहीं बनेगा इस में इसे हैं अच्छी तरीके से मसलेंगे झाहने मर dolεί है क्योंकि अगर हम इसे अच्छा तरीके से नहीं मसलेंगे तो जो रसगुला है हमारा बिल्कुल भी स्पॉंजी नहीं बनेगा तो कम से कम पांच से साथ मिनट तक हम इस तरीके से हतेलियों के हल्प से मसलेंगे जैसा वीडियो में देख रहे हैं और पांच मिनट बाद आप देखेंगे जो छेना है हमारा हलका से चिकना हो गया है तो अब इसमें हम एड करेंगे यह वन टीस्पून सूजी है इसे डाल देंगे इसे डालने से जो रसगुला है हमारा बहुत है ज्यादा स्पॉंजी बनेगा और साथ ही में हम इसमें डालें तो फैंस टोटल 15 मिनट हो चुके हैं चैने को मसलते हुए और यह चैना अच्छी तरीके से चिकना हो गया है अब हम इसमें से रसगुले बनाएंगे तो छोटी-चोटी इसमें से लोई ले लेते हैं द्यान रखें जादा बड़ी लोई नहीं लेनी है क्योंकि जो रसगुले का साइज है वो डबल हो जाता है इसलिए हम इसमें से चोटी-चोटी लोई बनाएंगे तो एक चोटी सी लोई इस तरीके से बनाएंगे दोनों हतेलियों के बीच में इस लोई को रखके इस तरीके से घुमाएंगे हलके आतों से ज्यादा टाइट हातों से नहीं गुमाना इसी तरीके से सारे रसगुले बना लेते हैं तो फेंड्स एक किलो दूद में टोटल ग्यारा रसगुले बनके हमारे तयार हुए हैं आप देख सकते हैं कितने बढ़िया बने हैं तो फेंट्स रसगुल्लों बालने के लिए यहां पे मैंने कड़ाई ली है तो ध्यान रखे इसके लिए कोई चोड़ा ही बढ़तल है या तो कड़ाई या पतीला या कूकर आप कोई भी ले सकते हैं अब इसमें हम पानी डालेंगे तो पानी हम इसमें डालेंगे तीन ग्लास दूद डालेंगे दो या तीन चम्मच के करीब ज्यादा दूद नहीं डालना जिससे की जो भी चीनी की गंदकी है वो निकल खे ऊपर आजाएगी और अब इसे हम मेडियम फ्लेम पे इसी तरीके से पकने देंगे और इसे अच्छी तरीके से उबलने देंगे देख सकते हैं पानी वो बाल आ चुका है और साइड की जुगंदकी है उसे अटा देते हैं तो अगर आपके पास नीबू है तो आप नीबू को आदा काटके डाल दें वही यूज करें मेरे पास नीबू नहीं था इसलिए मैंने दूद का यूज किया था अगर नीबू है त यह नहीं चलाना है नहीं तो अमारे रसगुले तोट जाएंगे अब इसे धग देंगे और 15 मिनट तक ऐसी मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे तो फेंट्स टोटल 15 मिनट हो चुके हैं बीच में हमने चेक किया था 10 से 12 मिनट बाद तब हमारे रजगुले नहीं बनेते और 15 मिनट बाद ये देखिए रजगुले हमारे बिल्कुल डबल साइज के हो गए हैं और कितने बड़िया रजगुले बने हैं आप देख सकते हैं एक दम स्पॉंजी है ये देखने में ही लग रहे हैं तो गैस को बन कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे तो गैस को बन कर देते हैं तो फैंट्स रजगुले हमारे ठंडे हो चुकी है अब इसमें हम एड़ करेंगे केवड़ा एसेंस अगर यह नहीं है तो आप इसे अवोईट कर सकते हैं ज़रूरी नहीं है डालना तो मैंने इसमें half teaspoon से थोड़ा सा कम केवड essence डाला है और डालने के बाद इसे mix कर दिया है इसे बहुत अच्छा flavor आता है इसमें और आप देख सकते हैं कितने बढ़िया रसगुले बने हैं तो अब हम इने serve करेंगे देखने में ही बहुत ज़्यादा sponge लग रहे हैं ये तो ये लिजे फैंट्स रसगुले बनके हमारे तयार है तो फैंट्स ये लिजे ये रसगुलों को हमने serve कर दिया है इनको और ज़्यादा attractive करने के लिए हम इसके उपा थोड़ा सा केसर डालेंगे जिससे के ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगे तो ये देखें फैंट्स कितने बढ़िया रसगुले बनके हमारे तयार है आप इने बनाईए और खाईए और बनाने के बाद मुझे नीचे comment box में comment लिखे ज़रूर बताईए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो पसंद आये तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले तो जल्दे ही मिलेंगे नेक्स वीडियो में एक नई रेस्पी के साथ